नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे और I am your mentor Shivansh Bhasin. आज की ये वीडियो ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है because हम लोग अपने दोबारा बेसिक्स की तरफ आ चुके हैं, ChartOfTheWeek. Yes guys, मैं आप लोगों के सामने अब ChartOfTheWeek share करने वाला हूं। दोबारा ये वीडियो की सीरीज को हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। जिस तरीके से हम लोग अपनी प्रीवियस वीडियोस बना रहे हैं, हम लोगों को बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है स्विंग ट्रेडिंग की तरफ और ज्यादातर लोग और फोकस हो रहे हैं कि अगर वो लोग स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो वो लोग अच्छी मंथली इनकम जनरेट कर सकते हैं। सो, उसी के साथ हम लोगों ने ये दोबारा सीरीज स्टार्ट करी है। इस सीरीज के अंदर, इस पर्टिकुलर आज की वीडियो के अंदर मैं ऐसे दो स्टॉक्स बताने वाला हूं जो नेक्स्ट टू वीक्स के अंदर अंदर आप लोगों को बढ़िया रिटर्न जनरेट करके दे सकती है। सो गाइस यस, ये दो वीक के लिए आप लोगों को स्टॉक सजेस्ट करा जा रहा है एंड इन स्टॉक्स पे आप लोग डेफिनेटली ट्रेड करके चल सकते हैं। सो, बात करते हैं सीधा अपने स्टॉक्स की तरफ, आते हैं चार्ट्स पे और वहां पर जाके बात करते हैं। So let's move to our trading view और वहां पर अपनी सारी डिस्कशन करते हैं और हम मिलते हैं वीडियो के आखिरी में। जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, आप लोग हमारे चार्ट्स पे आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने शेयर करने वाला हूं, उस स्टॉक का नाम है HARITASEAT सिस्टम। क्या नाम है? HARITASEAT सिस्टम। इसका सिंबल आप लोगों को यहां पर विजिबल हो जाएगा। इसके थ्रू आप स्टॉक को फाइंड कर सकते हैं और अपनी वॉच लिस्ट पे ऐड कर सकते हैं। बात करते हैं स्टॉक किस तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं, क्यों हम लोगों ने इसे ChartOfTheWeek के लिए सिलेक्शन में लिया है। ठीक है, आप सबसे पहले देखिएगा स्टॉक ने जो अपनी परफॉर्मेंस दी है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट स्टॉक 455 रुपीस से 800 रुपीस तक चला गया, तो ऑलमोस्ट 70-80% का रिटर्न दे चुका है with in a single movement. उसके बाद स्टॉक ने क्या करा, स्टॉक कम से कम बहुत टाइम से एक पॉज के अंदर, एक सिंपल रेंज के अंदर काम कर रहा है। ऑलमोस्ट फेब 21 से ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है एंड यहां पर अब हम लोग एक ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यस, अब देखिएगा स्टॉक करता क्या है। सबसे पहले आप लोगों को प्राइस की मूवमेंट को समझना पड़ेगा। अगर एक स्टॉक बहुत तेजी से रैली करता है अपसाइड की तरफ, सो उसे वहां पर एक कूल ऑफ होना पड़ता है। क्या होता है कि वो लोग जब अपसाइड की तरफ रैली करता है तो वो एक रिट्रेसमेंट, एक पॉज लेता है। ठीक है, उसके बाद वो दोबारा रेडी होता है एक दोबारा मूवमेंट के लिए। ठीक है, अब यहां पर हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं ये स्टॉक एक ब्रेकआउट दे सकता है, तो इस पर्टिकुलर सिस्टम को हम लोग कहते हैं कंटिन्यूएशन पैटर्न। ठीक है, इसे हम लोग कहते हैं कंटिन्यूएशन पैटर्न। एक रैली आती है, एक मार्केट साइडवेज के अंदर जाता है एंड उसके बाद दोबारा हम लोग एक अप मूव देखते हैं। So same type of scenario हमें यहां पर भी विजिबल हो सकता है। आप देखिएगा स्टॉक कर क्या रहा है, वो भी मैं आप लोगों को यहां पर दिखा देता हूं। सो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, स्टॉक ने सबसे पहले करा क्या, आपने देखा एक अच्छी खासी अपमूव इसके अंदर हम लोगों ने आते हुए देखी है। उसके बाद ये एक रेंज के अंदर स्टॉक काम कर रहा है। Let me make this range for you कि आप लोगों के लिए इजी हो जाए। देख सकते हैं ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है और ये पर्टिकुलर जो पैटर्न है, इस पर्टिकुलर पैटर्न को हम लोग कहते हैं अ बुलिश पेनेंट पैटर्न। क्या बोलते हैं? Bullish pennant pattern. ये पैटर्न पे हम लोग देखते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग अपमूव आती है, उसके बाद जब एक रेंज जो होती है वो रेंज स्क्वीज होना शुरू हो जाती है, ठीक है, मतलब जो रेंज है वो बड़े होते होते छोटी होना शुरू हो जाती है और जब यहां से एक ब्रेकआउट आता है तो एक शार्प रैली हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं। सो आप देखिएगा स्टॉक ने क्या करा, एक शार्प अपमूव आई, या देख रहे हैं एक रेंज बिल्कुल छोटी हो रही है, जो अपर रेजिस्टेंस वाली लाइन है और जो नीचे सपोर्ट वाली ट्रेंड लाइन मैंने दोनों बना रखी है, ये दोनों कन्वर्ज हो रही है। आप देख रहे हैं ऐसे जुड़ रही है। तो जब जुड़ रही है मतलब स्पेस कम हो रही है, जब स्पेस कम हो रही है और अगर इस लेवल से एक ब्रेकआउट आएगा तो हम लोग अच्छी मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। क्या सर इसी के बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं? यस, इसके बेसिस पे भी ट्रेड ले सकते हैं, बट मेरे पास कुछ और चीजें भी हैं जो मैं आप लोगों को शो करना चाहूंगा। Let's move to weekly time frame. हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे आए हैं और यहां पे मैं आप लोगों को एक चीज शो करना चाहूंगा। देखिए स्टॉक कर क्या रहा है, स्टॉक ने सबसे पहले एक head and shoulder type of pattern को फॉर्म करा है, प्लस अगर हम इस हेड एंड शोल्डर ना भी बोले, एक साइड को हटा दे तो भी हम लोग एक बोल सकते हैं इस पर्टिकुलर पैटर्न ने एक कप एंड हैंडल को भी फॉर्म करा है। दोनों मैं दिखाता हूं वीकली चार्ट्स के अंदर, ठीक है। आप देखिएगा सबसे पहले मैं आप लोगों को एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना के दिखाता हूं। ये देख सकते हैं, this is our left shoulder, okay, and this is our head and this is our right shoulder. I hope यहां पर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि ये एक head and shoulder type of pattern को फॉर्म कर रहा है और अगर यहां पर हम लोग एक ब्रेकआउट एक्सपेक्ट करते हैं, अगर इस लेवल से एक ब्रेकआउट आता है तो एक अच्छी मूवमेंट दे सकता है। अब आप देखिएगा ये दोनों एक शार्प रेड कलर की कैंडल्स हैं, ये ब्लैक में डिनोट है बट ये एक रेड है, मतलब बियरिश कैंडल्स हैं। अगर मैं इन दोनों का सिर्फ टॉप ले लेता हूं, मैं बोलता हूं इससे ऊपर नहीं जाना चाहेगा, तो भी एक अच्छी मूवमेंट ये दे सकता है within a couple of weeks. अगर हम बात करते हैं सबसे पहले रिटर्न की, तो इसका जो रिटर्न हो सकता है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हो रहा है अराउंड अराउंड ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न। ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न ये पर्टिकुलर स्टॉक दे सकता है हम लोगों को, ठीक है। अब मैं इसके अलावा आप लोगों को दिखाता हूं एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन भी जो बन रहा है इस पर्टिकुलर लेवल के अंदर। Let me show you that also as well. देखिए स्टॉक ने करा क्या, स्टॉक सबसे पहले एक राउंडिंग बॉटम इसने क्रिएट करा। आप देख सकते हो ऑलमोस्ट अगस्त 2018 से, ठीक है, मतलब दो साल तीन साल पुरानी बात है ये, तीन साल पुरानी बात से इसने एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन को क्रिएट करा। ये देख रहे हैं एक राउंडिंग बॉटम बनाया इसने, एक राउंडिंग बॉटम। उसके बाद ये कपल ऑफ वीक्स, कम से कम इसने दस हफ्ते ये एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करते रहा। ये देख रहे हैं ये एक रेंज के अंदर, मतलब ये इसका हैंडल हो गया। सो एक कप और एक हैंडल, इसका अगर ब्रेकआउट आता है तो एक अच्छी मूवमेंट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो आप लोगों को तीन रीजंस बताए, एक bullish cup and handle pattern, Bullish head and shoulder pattern, bullish pennant pattern और उसके बाद एक कंटिन्यूएशन पैटर्न, यानी कि एक स्ट्रेट अप मूव, एक साइडवेज और एक ब्रेकआउट। सो नाउ अब हम लोगों को पेशेंसली वेट करना है फॉर अ ब्रेकआउट और यहां पर हम लोग एक अच्छी मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात और बताना चाहूंगा मैं आप लोगों को, एक तरीके से यहां पर हम लोगों ने ब्रेकआउट देख लिया है। इस वीकली कैंडल की जो क्लोजिंग है वो एक ऑलरेडी डिनोट करती है कि ब्रेकआउट आ चुका है। वो कैसे, आप देखिएगा इस लेवल पे, इस लेवल के ऊपर, ठीक है, यहां पर आप देखिएगा ये कैंडल एक शार्प फॉल आया, पूरी बात ध्यान से समझिएगा, एक शार्प फॉल आया, ऊपर गया, कैंडल की क्लोजिंग इधर देखने को मिली, तो इस कैंडल की क्लोजिंग पे मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन वो ड्रॉ कर देता हूं। अब ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमें क्या बता रही है, ये हमें ये बता रही है कि अगर वीकली कैंडल की क्लोजिंग इस लाइन के ऊपर हो जाती है तो एक ब्रेकआउट आ चुका है, ठीक है, बिकॉज ये तीन साल पुराने का लो है, जून का लो है, मतलब मई स्टार्ट हो गया, ऑलमोस्ट जून, एक महीने का फर्क है, बट तीन साल पुरानी बात है ये, जब इसने एक ये लो को ब्रेक करा था और इस पे एक बार रीटेस्ट करा, पुल बैक करा, पुल बैक आने के बाद नीचे गिरा है। सो ये लेवल इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस लेवल के ऊपर अभी तक क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है हमें तीन साल से। क्या अब इसके ऊपर क्लोजिंग आई है? ये देख सकते हैं, इसके ऊपर डेफिनेटली गया है स्टॉक मार्केट, मतलब ये पर्टिकुलर स्टॉक इसके ऊपर डेफिनेटली बार बार गया है, बट इसके ऊपर अभी तक क्लोजिंग इसने नहीं दिया है। देखिए रेड कलर की कैंडल थी, दोबारा नीचे आके क्लोजिंग, एग्जैक्ट इस लेवल पे क्लोजिंग, बट इस week, previous week, first week of May पे हम लोगों ने इसके ऊपर क्लोजिंग देखी है, which is a very good sign. अब यहां पर एक ब्रेकआउट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब let's move to daily time frame और बात करते हैं कि बाय कब करना है, ठीक है। सो मैं दोबारा आप लोगों के लिए लेवल ड्रॉ कर देता हूं। जब ये लेवल मैं आप लोगों के लिए ड्रॉ कर रहा हूं तो आप देख सकते हैं क्लियरली स्टॉक किस तरीके से परफॉर्म करे। इसने एक ब्रेकआउट दे दिया है। ब्रेकआउट देने के बाद यहां पर हम लोग जब बाय करेंगे, वो बाय करेंगे अप्रोक्स अप्रोक्स इस लेवल के ऊपर, ठीक है, इस लेवल के, इस जोन के ऊपर हम लोग अपना बाय सेटअप जनरेट करेंगे। अगर एक डेली कैंडल में मान के चल रहा हूं, अगर वन आवर की कैंडल इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, वन आवर की कैंडल अगर इस जोन के ऊपर क्लोजिंग दे देती है, एक अच्छी बाइंग मोमेंटम आ सकती है। इस लेवल का रेजिस्टेंस है 774 का, 775 मान के चलते हैं, इसके ऊपर हम लोग एक बाय सेटअप जनरेट करके चल सकते हैं। सर टारगेट भी आपने बता दिए, स्टॉप लॉस आपने एंट्री पॉइंट भी बता दिया। बात करते हैं सर स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए। स्टॉप लॉस के लिए we use volume profile indicator. ये हमारा टॉप है, ये हमारा बॉटम है, क्योंकि इस रेंज के अंदर ही मार्केट काम कर रही है, तो हमें फाइंड करना है इस रेंज के अंदर कहां रह सकता है सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस या सपोर्ट। सो हम लोग देख रहे हैं सबसे ज्यादा जो सपोर्ट आ रहा है वो इस रेड कलर की लाइन पे आ रहा है। सो आई थिंक जब मेरा इस लेवल के ऊपर बाय होगा, so this should be my stop loss. इससे एक दो रुपए नीचे एंड मेरा जो टारगेट है वो दिस पर्टिकुलर टारगेट है। सो, आप देख सकते हैं risk to reward one is to three का है, जो कि वेल एंड गुड है, one is to three, one is to three point five का रिस्क टू रिवॉर्ड में शेयर मिल रहा है और which is very good. So इस तरीके से आप अपना मान के चल सकते हैं। 728, 726 का आपका स्टॉप लॉस होगा, 780, 775 के ऊपर बाय है एंड 900 रुपीस का टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं within a couple of weeks. अब बात करते हैं आर नेक्स्ट स्टॉक की, जिसका नाम है BHARTI AIRTEL। BHARTI AIRTEL की बात कर लेते हैं हम लोग। Just wait a second. Okay, Bharti Airtel का मैंने चार्ट ओपन कर लिया है एंड यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा स्टॉक किस तरीके से वर्क कर रहा है। आप देखिएगा स्टॉक ने सबसे पहले एक रेजिस्टेंस की मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करी हुई है, जो मैं बता रही है कि पास्ट इसने पिछले साल मई में, पिछले साल मई में इसने एक ये टॉप बनाया था एंड उसके बाद हम लोगों ने देखा था जून 2021, सॉरी जैन 2021 और फेब 2021 दोनों टाइम इसने ये दोनों टॉप बनाए। उसके बाद यहां से मार्केट नीचे आई है, ठीक है। अब यहां पे किस तरीके से ट्रेड लेना है उसके बारे में बात करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग एनालिसिस करेंगे वीकली चार्ट्स की एंड यहां पर चेक करेंगे। आप देख सकते हैं वीकली चार्ट जब मैं ओपन कर रहा हूं आप लोगों को ट्रेंड बिल्कुल बुलिश दिख रहा होगा। कैसे बुलिश हम लोग पता लगाते हैं? बुलिश हम लोग पता लगाते हैं जब continuously stock is making higher highs and higher lows. आप देख सकते हैं स्टॉक यहां से ऊपर गया, इस लेवल से एग्जैक्ट नीचे आया, नीचे आने के बाद दोबारा ऊपर गया, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, दोबारा नीचे आया, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा, मतलब हायर हाई बन रहा है और लो भी ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। उसके बाद दोबारा ऊपर गया, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, दोबारा नीचे आया, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा। अब आप देख रहे हो जो लोज है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जा रहे हैं बहुत तेजी से, यानी कि जो डाउन साइड है वो बहुत लिमिटेड है, अपसाइड अभी भी हम लोग इंक्रीज कर सकते हैं। अब दूसरी चीज, अब let's use Fibonacci extension, Fibonacci retracement ratio. Fibonacci जब मैं बॉटम टू टॉप बना रहा हूं तो यहां पर हम लोग एक ही चीज देख रहे हैं कि जब ये अपमूव आई थी, जो ये अपमूव हमने देखने को मिली थी, जो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट स्टॉक को डबल कर गई थी, उसके बाद हम लोगों ने एक फॉल देखी जो कि इस पूरी अपमूव का एग्जैक्ट 50% को छुआ और उसके बाद यहां से ये ऊपर बढ़ना स्टार्ट कर रहा है। आप देख रहे हैं ये स्टॉक नीचे आया, it created a base on a weekly time frame. आप यहां देखिएगा इसने एक बेस क्रिएट करा है वीकली टाइम फ्रेम के अंदर एंड उसके बाद यहां से एक अपमूव दे रहा है ये पर्टिकुलर स्टॉक। सो यहां पर हम लोग डेफिनेटली एक अच्छी मूवमेंट एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं इस स्टॉक के अंदर और जो इसका टारगेट होगा वो होगा प्रीवियस हाई, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 600, 610 का टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर इसका ब्रेकआउट आता है तो ये नए लाइफ टाइम हाई या फिर एक शार्प रैली इस पे स्टार्ट हो जाएगी, एक नई अप मूव स्टार्ट हो जाएगी और ये फर्दर यहां से कम से कम 15 से 20% का रिटर्न भी दे सकता है। So what you have to do, आप लोगों को पेशेंसली अगर आप स्टॉक 100 क्वांटिटीज ही स्टॉक के अंदर बाय करेंगे, just wait a second guys, यहाँ पे कुछ एरर आ गया था, ओके। सो अगर आप लोग इस लेवल पे बाय करते हैं, जस्ट वेट अ सेकेंड, बहुत सारी मिस कॉल्स आ रही हैं। सो, यहां पर आप देख सकते हैं, अगर आपको क्या करना है, मैं आप लोगों को एक तरीका बता रहा हूं कि इसके अंदर आप पूरी अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। आपको करना क्या है, अगर आप 100 शेयर बाय कर रहे हैं तो 100 शेयर बाय करने में आपका फर्स्ट टारगेट जो होगा वो होगा 610 का। उसके अलावा आपको क्या करना है, अगर ब्रेकआउट आता है तो 550 क्वांटिटीज आपके पास ऑलरेडी होल्ड है, 50 क्वांटिटीज पे आपका जो स्टॉप लॉस मेंटेन हो जाएगा वो हो जाएगा जिस कॉस्ट प्राइस पे आपने इस पर्टिकुलर एयरटेल को बाय करा है वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। फिर आपको पेशेंसली होल्ड करना है। अगर ये स्टॉक अपने प्रीवियस हाई को ब्रेकआउट देती है तो एक शार्प अपमूव स्टार्ट हो जाएगी, वही 50 क्वांटिटीज आप होल्ड करे रख सकते हैं और आपको लाइफ टाइम हाई पे जो ये स्टॉक लेकर जाएगा आप उससे प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। I hope आप लोगों ने समझ लिया होगा मैं किस तरीके से बताने की कोशिश कर रहा हूं। Let's move to a daily time frame. Daily time frame पे अगर मैं आता हूं, यहां पर हम लोग सबसे पहले ये सारे इंडिकेटर्स रिमूव कर देते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं एक और ड्रॉ कर रहा हूं जो कि ये लेवल है। ये लेवल जब मैं ड्रॉ कर रहा हूं हमें पता चल रहा है कि यहां पर सबसे पहले हम लोगों को एक सपोर्ट देखने को मिला था। ये देख रहे हैं ये सपोर्ट, जब सपोर्ट को ब्रेक करा that support become resistance, that support become resistance. उसके बाद स्टॉक ने क्या करा, स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद रीटेस्ट, रीटेस्ट करने के बाद एक अपमूव रैली दोबारा कंटिन्यू कर रही है, ठीक है। सो यहां पर एक प्रॉपर बाइंग सेटअप मेरे हिसाब से जनरेट हो रहा है, आप यहां पर एक बाय करके चल सकते हैं। I hope this should be our target. Let me tell you about the percentage, कितना परसेंटेज ये हमें देकर जा रहा है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 7 टू 8% होगा। यस, 7.30% का रिटर्न देकर जा रहा है जो कि फर्स्ट टारगेट है। अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट दे देता है, मैं कह रहा हूं आप लोगों को यहां से 15 से 20% के अपमूव अभी भी दे देगा अगर इस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट दे देता है। अब लोग गलतियां क्या करते हैं मैं आप लोगों को बताता हूं। जनरली किसी स्टॉक बंदों ने अगर यहाँ पर 580, 590, 600 पे बाय करके रखा होगा, उनके कॉस्ट टू कॉस्ट प्राइस पे आएगा, वो लोग निकल जाएंगे और स्टॉक एक लाइफ टाइम हाई पे चला जाएगा और वो लोग स्टॉक को मिस कर देंगे। गलती नहीं करनी है, होल्ड करे रखिए। अगर किसी ने भी प्रीवियसली से होल्ड करा हुआ है, इवेंचुअली ये ब्रेकआउट देगा, अभी नहीं देगा, एक महीने बाद देगा, बट देगा तो बहुत बढ़िया पैसा आप इस पे कमा सकते हो। सो आई होप मैंने आप लोगों को यहां पर कुछ ना कुछ सिखाया होगा, कुछ ट्रेड्स आप लोगों को अर्न करवा के दे सकते हैं। सो मैं मिलता हूं आप लोगों से वीडियो के लास्ट में, तब तक के लिए bye bye. So I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, आप लोगों ने यहाँ पर कुछ सीखा होगा किस तरीके से हम लोग डिजाइन करके आप लोगों के लिए स्टॉक्स निकालते हैं। सो आई होप यहाँ पर आप लोगों को कुछ बेनिफिट मिला होगा। सो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली कर सकते हैं, क्योंकि एक ऐसा एजुकेशनल कंटेंट हम आपके साथ प्रोवाइड करवा रहे हैं जो आपको इंट्राडे में भी प्रॉफिट अर्न करवा के दे रही है, आप लोगों को स्विंग ट्रेडिंग पे भी प्लस एजुकेशनल पर्पस के लिए भी आप लोगों को स्टॉक मार्केट पे यहां पर सब कुछ प्रोवाइड हो रहा है। So please subscribe to our channel, friends relatives के साथ शेयर करिए। लॉकडाउन का चक्कर है, यहां पर अगर आप लोग कुछ मंथली इनकम जनरेट कर पाए मार्केट के थ्रू तो हम लोगों को बहुत ज्यादा खुशी होगी। सो, तब तक के लिए मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।